सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि जियोयान ने दोबारा यूशान पर एंग्री बुद्धा फायर लोटस का इस्तेमाल किया, जिससे वो घायल हो गया था। जियोयान की पावर भी कम हो रही थी, पर उसे मारने के लिए आगे बढ़ा। यून ने जियोयान को रोका तो जियोयान ने उसे कहा कि अब से हमारे बीच कोई रिश्ता नहीं है, और उसने सिक और वेस्ट को भी लौटा दिया। पर जियोयान पर यूशान ने एनर्जी का एक निशान छोड़ा, जिससे उसके सेट के सभी लोग जियोयान को मारने आ रहे थे। जियोयान छिपने के लिए डीमन माउंटेन में गया, जहां वो heaven पाइथन की मदद से एक जायंट स्कॉर्पियो की गुफा में चला गया, पर वो बेहोश हो गया था। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि मास्टर जियोयान को कहते हैं कि तुम्हारे पास अभी आराम करने का वक्त नहीं है। जियोयान उठकर इतने दिनों बाद अपने मास्टर को देखकर बहुत इमोशनल हो जाता है। मास्टर उसे कहते हैं कि सबसे पहले तुम्हें अपनी बॉडी में मौजूद डिसऑर्डर को कंट्रोल करने की जरूरत है। मैं तुम्हारी आंतरिक चोटों को ठीक करने के लिए पिल को रिफाइन करना शुरू करूंगा, जिससे तुम्हें जल्द से जल्द ठीक होने में मदद मिलेगी, वरना तुम्हारा जीवन खतरे में पड़ जाएगा। और अब वो पिल को रिफाइन करने लग जाते हैं। जियोयान भी कल्टीवेशन करने लगता है। मास्टर कहते हैं कि तुमने अपनी स्पेस रिंग में बहुत सारी मेडिसिनल इंग्रेडिएंट को स्टोर करके रखा है। जियोयान कहता है कि आपने सही कहा, मेरी चोटें काफी गंभीर है और मेरी ऊर्जा काफी ज्यादा अनियमित है, लेकिन मेरी डूक्यू और ब्लड प्रेशर बढ़ रहे हैं, यानी कि ये मेरे स्ट्रेंथ लेवल को इंक्रीज करने का वक्त है। मास्टर इंग्रेडिएंट से जियोयान के लिए एक पिल बनाते हुए कहते हैं कि इसे लेने के बाद तुम्हारी आंतरिक चोटें पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तुम्हारे द्वारा ली गई three line green speed pill का प्रभाव अत्यंत प्रबल है। तुमने इसकी ऊर्जा को पूरी तरह से अवशोषित नहीं किया है, जिसके कारण तुम्हारे शरीर में अत्यधिक मात्रा में मेडिसिनल एनर्जी पैदा हो गई है, जो कि तुम्हारी बॉडी के लिए ठीक नहीं है। मैं जो पिल बना रहा हूँ उसमें बोन स्पीड और कोल्ड फायर का मिश्रण है, इसीलिए इसे लेने के बाद तुम्हारी ताकत में सुधार होगा। मेरी अनुपस्थिति में तुमने अपनी बॉडी के भीतर कई समस्याओं को विकसित किया और जो तुमने नालन जे की बॉडी से फायर पॉइजन निकाला था वो एक भयानक चीज है। पहले तुम्हें अपनी चोटों को ठीक करना होगा, उसके बाद मैं उस जहर से छुटकारा पाने में मदद करने का एक तरीका खोजूंगा। जियोयान खुश होता है कि उसके मास्टर वापस लौट आए हैं। वहीं फिर हम यूनलैंग सेट के तीन एल्डर को देखते हैं, जिन्हें एक स्टूडेंट आकर बताता है कि हमारे स्काउट से खबर मिली है कि जियोयान ने डीमन माउंटेन रेंज की गहराई में प्रवेश कर लिया है, जहां कई हाई लेवल डीमन बीस्ट हैं जिन्होंने हमारे कई सारे लोगों को मार डाला। यूनले कहता है कि हमें डीमन से डरने की कोई जरूरत नहीं है, जब मेरे पास पूरा फ्लाइंग स्क्वाड है। यून ले अपने साथ सभी क्लाउड बीस्ट को लेकर आया था। यून ले कहता है कि जियोयान ने हमारे सेक्ट को डिस्ट्रॉय कर दिया और ग्रेट एल्डर को जान से मारा, उसे अब इन सब का भुगतान करना होगा। वहीं हम जियोयान को देखते हैं जो कल्टीवेशन कर रहा होता है, क्योंकि उन शान से लड़ाई के बाद ये उसका लेवल अप करने का अच्छा मौका था। मास्टर देखते हैं कि जियोयान की बॉडी में बहुत अच्छा मेडिसिनल एनर्जी है, तभी जियोयान की बॉडी में हेवनली फ्लेम फैलने लगती है और उसने मास्टर की पिल भी ले ली थी।
जिससे उसकी चोटें ठीक होने लगती है। अब जियोयान अपने स्तर को बढ़ाने में कामयाब होता है। मास्टर इससे खुश हुए कहते हैं कि तुम अब थ्री स्टार दारुशी बन गए हो, पर अभी भी तुम्हारी ऊर्जा स्तर बढ़ता जा रहा है। तुम वास्तव में आश्चर्य से भरे हुए व्यक्ति हो। जियोयान भी अब अपनी सभी ऊर्जा को कंट्रोल करके नॉर्मल हो जाता है। मास्टर जियोयान को बताते हैं कि अब तुम्हारी चोटें पूरी तरह से ठीक हो चुकी है, इसलिए अब आगे तुम क्या करने की योजना बना रहे हो। जियोयान कहता है कि मैं अपने पिता को इस बार बचाने में असफल रहा। जियोयान को यूनलेंग की बात याद आती है जब उसने यूनियन को बताया था कि उस रात हमने जान जियो का पीछा किया था, पर वो हमें नहीं मिला और अचानक कहीं गायब हो गए। जियोयान अपने मास्टर से कहता है कि यूनलेंग सेक्ट में यूनलेंग की स्थिति को देखते हुए उसके पास झूठ बोलने का कोई कारण नहीं था, लेकिन अगर वो सच बोल रहा था तो मेरे पिता दारुशी होने के बाद तीन डू वेंग से कैसे बच गए। मुझे लगता है कि जरूर यूनशान का मेरे पिता के लापता होने के पीछे हाथ है, इसीलिए उसने यूनलेंग का साथ दिया। तभी जियोयान को उस एंशिएंट जेड की याद आती है जिसमें उसके पिता की सोल पावर थी। वो अपने मास्टर को एंशिएंट जेड बाहर निकाल कर दिखाता हुआ बताता है कि इसमें अभी भी मेरे पिता की सोल पावर मौजूद है और ये काफी तेज है, जिससे ऐसा लगता है कि अभी मेरे पिता की जान खतरे में नहीं है, पर मेरे और यूनशान के बीच रिश्ते बहुत खराब है, इसीलिए वो मेरे पिता को नुकसान जरूर पहुंचाएगा। याओ लाओ कहते हैं कि मैं श्योर नहीं हूँ कि तुम्हारे पिता के गायब होने के पीछे यूनशान का हाथ हो सकता है, क्योंकि इसमें किसी बाहरी व्यक्ति का भी हाथ हो सकता है। हो सकता है कि कोई ऐसी ताकत हो जो यूनशान से भी ज्यादा पावरफुल हो। जोयान कहता है कि ऐसी कौन सी ताकत हो सकती है जो यूनलेंग को बिना पता चले मेरे पिता को ले गई, और मुझे भी पता नहीं है कि जियो परिवार का कभी ऐसी शक्तिशाली शक्ति के साथ रिश्ता रहा हो। याओ लाओ कहते हैं कि मैं भी इनके बारे में ज़्यादा श्योर नहीं हूँ। मुझे लगता है कि तुम्हें अपने बचपन की दोस्त जूनर से इस बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि जूनर कोई नॉर्मल इंसान नहीं है और तुम भी जानते हो कि वो तुम्हारे कबीले से नहीं है, पर उसके जैसा इंसान तुम्हारे कबीले के साथ रहा। इसीलिए मुझे लगता है कि तुम्हारे पिता और जूनर फैमिली के बीच कोई कांटेक्ट हुआ होगा। इसीलिए जब अगली बार तुम मुझसे मिलो तो उससे अपने पिता को खोजने में मदद मांगना। जियोयान कहता है कि फिलहाल मेरे पिता की जान को कोई खतरा नहीं है, पर अभी भी हमें उन्हें जल्द से जल्द खोजने के सुराग ढूंढने होंगे। वहीं हम बाहर heaven पाइथन जो सभी बीस्ट से अपने काम करवा रही थी, वो स्कॉर्पियो से अपनी मसाज करवाती है, साथ ही वो उनसे अपने लिए फ्रूट भी मंगवाती है। याओ लाओ को जियोयान की स्पेस रिंग से एक ब्लेड चिप मिलती है। जियोयान बताता है कि यह मुझे एल्केमिस्ट गिल्ड ट्रेड फेयर से मिला था। याओ लाओ बताते हैं कि एक स्टोरेज आर्टिफैक्ट है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये jade chip artifact burning flame valley की एक क्रिएशन होनी चाहिए।
जियोयान पूछता है कि बर्निंग फ्लेम वैली क्या है। याओ लाओ बताते हैं कि वैली इस कॉन्टिनेंट में मौजूद सभी मजबूत गुटों में से एक है। ताकत के मामले में वह यूनलैंग सेक्ट से बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग है। बर्लिन फ्लेम वैली के सभी लोग फायर एफिनिटी का अभ्यास करने के लिए मेनलैंड में फेमस है। साथ ही वो हिंसक हमला करने के तरीकों में विशेषज्ञ है, इसीलिए पूरे कॉन्टिनेंट में उन्हें अद्वितीय माना जाता है। जियोयान हैरान होता है कि यूनलैंग सेक्ट से भी ज्यादा मजबूत है। याओ लाओ हंसते हुए कहते हैं कि तुम यूनलैंग सेक्ट के बारे में बहुत अधिक सोच रहे हो। यूनलैंग सेक्ट में बस एक डूजोंग है जिसे भी फर्स्ट क्लास श्रेणी में सबसे नीचे माना जाता है। तुम्हारी आदत इस विशालकाय कॉन्टिनेंट के एक छोटे से कोने में जीने की पड़ गई है। एक बार जब तुम्हें इस पूरे कॉन्टिनेंट को एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा तो मुझे लगता है कि तुम हमारी इस वंडरफुल वर्ल्ड से प्यार करने लगोगे। साथ ही तुम्हें यह भी याद रखना चाहिए कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अभी तुम कहाँ हो, बस तुम्हें खुद पर विश्वास होना चाहिए और मुझे तुम पर पूरा भरोसा है। जियोयान कहता है कि मुझे कुछ याद आ रहा है, आपने पहले कहा था कि अगर मैं कड़ी मेहनत करता रहूं तो मैं हेवनली फ्लेम को कलेक्ट करके एक ऐसी बॉडी बना सकता हूं जो आपकी आत्मा को एक नया घर दे सकता है और ये रेसोरेक्शन का एक अल्टरनेट मेथड माना जा सकता है। याओ लाओ इससे इमोशनल हो जाते हैं। जियोयान कहता है क्या आप इस बात की बहुत परवाह करते हैं, पर इन तीन सालों में आपने अपना तन और मन मेरे लिए समर्पित कर दिया ताकि आप मेरी मजबूत बनने में मदद कर सके और मैं आपकी फीलिंग्स के बारे में लगभग सब कुछ भूल गया था। और ये सब इसलिए हुआ क्योंकि मैं थ्री ईयर एग्रीमेंट पर बहुत फोकस कर रहा था और मो चेंग को मारने की वजह से आपको फिर से गहरी नींद में जाना पड़ा। इन सब दुर्घटनाओं के लिए मैं खुद को दोषी मानता हूँ। याओ लाओ कहते हैं कि मुझे कहते हुए शर्म आ रही है कि जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तो मैंने तुम्हें फ्लेम फ्यूजिंग स्किल सिखाने का फैसला किया, जिसे पाने के लिए मैंने बहुत मेहनत की थी, पर मेरा उद्देश्य तुम्हें फ्यूचर में यूज करना था ताकि जब तुम कल्टीवेशन में सफल हो जाओ और फ्यूज्ड फ्लेम का इस्तेमाल करना सीखो तो तुम ऐसा शरीर तैयार करो जिसमें मेरी आत्मा समा सके। पर जब मैंने तुम्हें अच्छे से देखा और जैसे जैसे तुम बड़े होते गए तब तुमने अपना अमेजिंग टैलेंट दिखाया, जिससे मैं तुम्हारे प्रति और ज्यादा खुलकर रहने लगा। मुझे लगा कि मैं वही गलती बार बार कर रहा हूँ क्योंकि पहले वाले स्टूडेंट ने मुझे धोखा दिया था, लेकिन जब मैं सो रहा था तब मैंने देखा कि तुम कैसे हो। मुझे खोने की वजह से तुम बहुत हताश हुए, तुम्हारे किए गए हर काम में निराशा थी और तुम कोशिश करते गए ताकि तुम मुझे जगा सको। जियोयान कहता कि मास्टर आपने इन तीन सालों में मेरे लिए बहुत कुछ किया है, इसीलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमेशा जानते हैं कि आपके इस छात्र के लिए सबसे अच्छा क्या है, पर वो इतना ब्राइट नहीं है। पर मुझे महसूस करने में तीन साल लगे। क्या आप मुझसे क्या उम्मीद करते हो? पर अब मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आगे से ये शिष्य आपको निराश नहीं करेगा। याओ लाओ इससे काफी इमोशनल हो जाते हैं। याओ लाओ कहते हैं कि तुम्हारी वजह से मैं बहुत भावुक और विचारशील हो गया हूँ। जियोयान कहता है कि मास्टर आप चिंता ना करें, रेसोरेक्शन जरूर होगा और मैं अपने दिमाग में ये बात सबसे आगे रखूंगा। याओ लाओ कहते हैं कि लगता है इस बार मैंने सही शिष्य चुना है, तुम बिल्कुल मेरी तरह वंडरफुल हो, जिससे साफ है कि मेरा लक इतना भी बेकार नहीं है। जियोयान पूछता है कि एक बॉडी को रिफाइन करने के लिए कितनी अलग अलग तरह की फ्लेम की आवश्यकता होती है। याओ लाओ बताते हैं कि कम से कम तीन तरह की फ्लेम की आवश्यकता होगी। जियोयान कहता है कि मेरे पास ग्रीन लोटस कोर फ्लेम साथ ही आपकी चिलिंग बोन फ्लेम भी है। इसका मतलब है कि अब हमें सिर्फ एक और हेवनली फ्लेम की तलाश करनी होगी। और मुझे याद आ रहा है कि एक मास्टर ने कहा था कि जियानान एकेडमी में हेवनली फ्लेम मौजूद है। याओ लाओ कहते हैं कि वहाँ द फॉलन हार्ट फ्लेम मौजूद है। जियोयान कहता है कि यह बहुत अच्छा है क्योंकि मुझे वहाँ जाना था और अब मेरे पास वहाँ जाने के दो रीजन है। वहीं बाहर हम heaven पाइथन को देखते हैं जिसे एहसास होता है कि कोई उनकी तरफ आ रहा है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.